So hey guys, welcome back to my channel Knowledge Hungama. मैं हूं आमिर। आपके ट्रिपल MMUT 2020 entrance exam का एडमिट कार्ड आ चुका है। जैसा कि मैंने इससे पहले वाले वीडियो में आपको बताया हुआ था कि अगर आपका एडमिट कार्ड 31 जुलाई को आ जाता है तब तो कंफर्म हो जाएगा कि जो आपका एग्जाम होने वाला है ट्रिपल MMUT का वो postponed नहीं होगा, और नहीं आता है तब postponed हो सकता है। तो जैसा कि एडमिट कार्ड आ चुका है तो मतलब कंफर्म हो गया है कि जो आपका एग्जाम होगा ट्रिपल MMUT का वो postponed नहीं होगा। आपके एडमिट कार्ड पे आपके एग्जाम का डेट शो हो जाएगा। तो जैसा कि आप में से बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने इसके एडमिट कार्ड को ऑलरेडी download कर लिया है और जान गए हैं कि जो आपका ट्रिपल MMUT का एग्जाम होगा वो कब होगा, किस डेट को होगा, क्योंकि आपके एडमिट कार्ड पे ही डेट शो होता है, टाइम शो होता है और Center भी शो होता है। ये सभी चीज़ें आपके एडमिट कार्ड पे आती हैं तो आपको पता लग गया होगा। लेकिन आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने अभी इसके एडमिट कार्ड को download नहीं किया है, क्योंकि वो जानते भी नहीं हैं और प्लस उनको पता ही नहीं लग पा रहा है कि एडमिट कार्ड कहाँ से download करना है, कौन से ऑप्शन से करना है। क्योंकि जब आप ट्रिपल MMUT के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पर कोई भी डायरेक्ट ऑप्शन नहीं दिया है एडमिट कार्ड download करने के लिए। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आप ट्रिपल MMUT 2020 entrance exam का एडमिट कार्ड कहाँ से और कैसे download कर सकते हैं। और इसमें हम आपको बताएंगे कि जो आपके छः सात दिन बचे हुए हैं, जैसा कि आपका 8 अगस्त को एग्जाम होगा और जो आपके छः सात दिन बचे हुए हैं उसमें आपको करना क्या है, मतलब किस तरीके से आपको चीज़ों को मैनेज करना है और आप अपने एग्जाम Center पर जाएंगे कैसे, क्या क्या चीज़ें होंगी, कैसे कैसे आपका क्या होगा, इन सभी बातों के बारे में भी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले तो आपको triple M U T dot A C dot in इतना लिख के गूगल में सर्च करना है। सर्च करने के बाद आप ट्रिपल MMUT के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। जैसा कि आप ये पेज देख सकते हैं, इस पेज पे आप आ जाएंगे। तो यहाँ पे आने के बाद सबसे ऊपर जो आप देख रहे हैं चौथा वाला ऑप्शन, यहाँ पे आप देख रहे हैं एडमिशन 2020 MET, तो इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपको एक दूसरे पेज पे ले जाएगा जहाँ से आपको लॉगिन करना है। तो यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले तो आप इसको डेस्कटॉप साइड में ओपन कर लेंगे। करने के बाद कुछ इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आएगा। आने के बाद आप इसको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद जैसा कि आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं होम वाले बटन पे, उसके नीचे जो सेकंड लास्ट ऑप्शन है जो कि लॉगिन का ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से ये आपको एक दूसरे पेज पे ले जाएगा। यहाँ पे आने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं सबसे पहले तो आपका एप्लीकेशन नंबर मांग रहा है, उसके बाद पासवर्ड मांग रहा है। तो जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर है ट्रिपल MMUT का और उसका जो भी पासवर्ड है उस पर, उसको आपको इसमें फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद ये जो लॉगिन वाला ऑप्शन नीचे दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। तो जब आप क्लिक करने के बाद जब आप एक दूसरे पेज पे जाएंगे तो फिर इसी तरह का ही पेज आपके सामने आएगा। फिर ये जो ब्लैक ब्लैक में आप देख रहे हैं लेफ्ट साइड में इसी तरह का एक आएगा। तो उसी में शायद नीचे कहीं होगा एडमिट कार्ड download करने के लिए, तो आप वहाँ से जान पाएंगे, आप वहाँ से समझ जाएंगे कि कहाँ से एडमिट कार्ड download करना है, आप कर लेंगे। आगे बताने की आपको ज़रूरत नहीं है। हम लाइव आपको नहीं दिखा पा रहे हैं क्योंकि मेरे पास ना तो कोई एप्लीकेशन नंबर है और ना ही किसी का पासवर्ड है। देखिए एडमिट कार्ड जब आप download करेंगे तो उसका आपको एक पेज मिलेगा। पेज पे क्या होता है कि उस पर आपके एग्जाम डेट होते हैं, मतलब किस डेट को आपका एग्जाम होगा, उसके बाद टाइमिंग भी होती है कि कितने बजे से आपका एग्ज़ाम चालू होगा, और प्लस एग्ज़ाम Center भी होता है कि कौन सा एग्ज़ाम Center आपको मिला है, वहाँ पे जाके आपको एग्ज़ाम देना है आपके एग्ज़ाम वाले दिन। मतलब जैसा कि आपके एडमिट कार्ड पे, मुझे तो अभी कंफर्म नहीं पता है, आपके एडमिट कार्ड पे 8 अगस्त ही शो होगा, ये तो कंफर्म बात है। तो 8 अगस्त को आपको एग्ज़ाम Center पे जाना होगा। अब देख लीजिए कि क्या टाइम है। अगर टाइम आपका सुबह का 9 बजे का होगा और आप किसी दूर के गांव से बिलोंग करते होंगे, किसी बहुत दूर के कस्बे से बिलोंग करते होंगे जहाँ की मतलब ट्रेन व्रेन उतने अच्छे तरीके से नहीं जाती हैं, बस नहीं जाती हैं, तो आपको एक दिन शायद पहले जाना होगा। और वहीं पर अगर आप, आपको लगता है कि हाँ आप उस टाइम तक उसी दिन पहुँच सकते हैं तो आप उसी दिन भी निकल सकते हैं। तो आपको 8 अगस्त को MMMUT 2020 entrance exam देने जाना है। कोशिश करिएगा कि जो भी आपकी एग्ज़ाम की टाइमिंग है उससे लगभग एक या डेढ़ घंटे पहले ही आप एग्ज़ाम Center पर पहुंच जाइएगा, जो भी आपका एग्ज़ाम Center है। अब बात ये आती है कि मतलब इस लॉकडाउन में हम कैसे जाएंगे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, क्या करें, कैसे जाएँ। तो देखिए, मतलब हर एक ट्रेन नहीं बंद है, कुछ ऐसी ट्रेनें हैं जो कि अभी चल रही हैं, जो कि स्पेशल ट्रेनें हैं वो अभी चल रही हैं। आप देख लीजिए, मतलब अगर होता है तो आप चाहें तो ट्रेन से जा सकते हैं, और नहीं तो मतलब बस तो चालू है ही, बस तो चली रही हैं, आप चाहें तो बस से भी जा सकते हैं। और रही बात आपके पास की, तो जो आपका एडमिट कार्ड होगा वही आप दिखा देंगे, जहाँ पे भी कोई मांगेगा उसको आप दिखा देंगे। आपका एग्ज़ाम, खैर ये तो जो आपके एग्ज़ाम होते हैं ये सब सिस्टम के थ्रू होते हैं, ये सब गवर्नमेंट से ही रिलेटेड होते हैं, तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप एडमिट कार्ड दिखा देंगे, आपको जाने दिया जाएगा, उसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आ, हाँ, मास्क को आप लगा के जाइएगा, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकती है। ये सभी चीज़ें आप करके जाइएगा। ब्लू और ब्लैक पेन लेके जाइएगा क्योंकि आपका ऑफलाइन एग्ज़ाम होता है। और यही सब यही सब चीज़ें करिएगा। और क्या, और घड़ी भी ले सकते हैं आप, घड़ी भी लेके जा सकते हैं, मतलब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। कैलकुलेटर अलाउड नहीं होता है, लेकिन घड़ी अलाउड होता है, वॉच अलाउड होता है। तो ये सभी चीज़ें आप लेके जा सकते हैं। आधार कार्ड भी रख सकते हैं, आधार कार्ड भी आप रख लीजिएगा, बहुत ज़रूरी होता है। और आपका एडमिट कार्ड तो खैर रहेगा ही। ये सभी चीज़ें जो हैं, इस सभी चीज़ों के साथ आपको एक घंटे पहले पहले अपने एग्ज़ाम Center पे पहुंचना है, जो भी आपका एग्ज़ाम Center है। तो यही सब चीज़ें आपको करनी है। और उससे पहले जो आपके पास छः सात दिन के टाइम बचे हुए हैं उसमें आपको रिवाइज़ करना है। जो भी इससे पहले आपने MMMUT entrance exam के लिए पढ़ा हुआ है उसको आप इतने टाइम में अच्छे से रिवाइज़ कर लीजिए, जो भी आपने पढ़ा हुआ है। तो ये सभी चीज़ें आप कर लीजिए।